सबसे पहले एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन ओपन करना है। एप्लीकेशन जैसे ही आप ओपन करोगे आपको लॉगिन प्रोसेस कंप्लीट कर लेनी है। दोस्तों जैसे ही लॉगिन प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा हम नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे मल्टीपल डिटेल्स आपको देखने मिल जाएगी, अकाउंट बैलेंस है, रिसेंट ट्रांजैक्शन क्या है वो आप चेकआउट कर सकते हो। अब यहाँ पे दो तरीके हैं पे ऐड करने के। सबसे पहले अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करते हो नीचे दोस्तों, स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे सेंड मनी ऑप्शन के नीचे आप देख सकते हो ऑलरेडी जो पे ऐड किए हैं वो यहाँ पे विजिबल हो जाएंगे, बट आपको एक नया पे ऐड करना है तो ऐड न्यू का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है, तो आपको उस पर टैप करना है। जैसे ही आप टैप करोगे नेक्स्ट पेज पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, Axis bank payee and other bank payee. यानी कि जो पेई या जिनका अकाउंट आप ऐड कर रहे हो वो एक्सिस बैंक का ही उनका अकाउंट है या फिर किसी दूसरे बैंक का अकाउंट है, तो वो ऑप्शन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, उनके डिटेल्स एंटर करने हैं और उनको आप एज अ पेई ऐड कर सकते हो। आप देख सकते हो add payee का ऑप्शन आता है यहाँ पे। दूसरा जो स्टेप है, दू-, जो दूसरा तरीका है उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे पे ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप पे ऑप्शन पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपको सेंड मनी पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज पे हम आ जाएंगे तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो दोस्तों पेईज का आपको एक ऑप्शन मिलता है और ऐड पेई का ऑप्शन आपको यहीं पे विजिबल हो जाएगा। तो आपने अगर पेई को ऐड नहीं किया है तो आप यहीं से ऐड पेई के ऊपर क्लिक कर सकते हो और आप देख सकते हो एक बार फिर से हम उसी पेज पे आ चुके हैं जो पेज हमें होम स्क्रीन पे मिला था। तो ये एक स्टेप है। और अगर हम बैक चले जाते हैं, पेईज यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ से भी आप एक पेई ऐड कर सकते हो। तो एक्सिस बैंक का ही पेई है या फिर दूसरे बैंक का, वो आप यहीं पे सिलेक्ट कर पाओगे। अदर्स बैंक का होगा तो आपको कुछ नहीं, ऐड पेई के ऊपर क्लिक करना है। आप देख सकते हो इवेंचुअली हम उसी पेज पे आ जाएंगे। सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे फिलअप करने हैं, पेई का नाम, उनका निकनेम, उनका account number, account number confirm करना है, आईएफएससी कोड उनका यहाँ पे एंटर करना है और फिर जैसे ही सारे डिटेल्स आप एंटर कर दोगे आपको add payee के ऊपर क्लिक करना है। तो मैं जल्दी से यहाँ पे सारे डिटेल्स एंटर कर देता हूँ। दोस्तों सारे डिटेल्स जो है मैंने यहाँ पे फिलअप कर दिए हैं। डिटेल्स फिलअप करने के बाद अब क्या करना है, अब सिंपली क्लिक करना है add payee ऑप्शन के ऊपर। कंफर्म पेई डिटेल्स का इस तरीके से पॉपअप मैसेज आपको आ जाएगा। सारे डिटेल्स चेक करने हैं कि डिटेल्स बराबर है या नहीं। जैसे ही डिटेल्स कंफर्म हो जाएंगे आपको कंफर्म के ऊपर टैप करना है। आपको आपके मोबाइल के ऊपर एक ओटीपी रिसीव होगा। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे रिसीव हो चुका है मुझे। वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है और कंफर्म ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हो जैसे ही ओटीपी आप एंटर करोगे पेई एडेड सक्सेसफुली ये मैसेज आ चुका है। तो हम आ चुके हैं डायरेक्टली ट्रांजैक्शन पेज के ऊपर। अब इस पेई को हमें कोई अमाउंट अगर ट्रांसफर करना होगा तो अमाउंट एंटर करना है, आगे बढ़ना है और पिन एंटर करने के बाद ट्रांजैक्शन हो जाएगा। तो आप देख सकते हो जैसे ही आप पेई ऐड करते हो इंस्टेंट यहाँ पे न्यू पेई जो है ऐड हो जाता है। अब कुछ चीज़ों का ध्यान आपको रखना है। अगर आप नया पेई ऐड करते हो तो 24 आवर्स तक जो है यानी कि 24 घंटों तक आप 10,000 से ऊपर अमाउंट जो है इन्हें ट्रांसफर नहीं कर पाओगे। जैसे ही 24 घंटे बीत जाएंगे उसके बाद में आप 10,000 के ऊपर का अमाउंट इस नए पेई के साथ ट्रांसफर कर सकते हो। तो दोस्तों यही कुछ बेसिक स्टेप्स है जिन्हें फॉलो करके आप एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन में पेई ऐड कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।